भारत और श्रीलंका के बीच दूसरे वनडे मैच में सूर्य कुमार यादव और ईशान किशन को क्या टीम में जगह मिल पाएगी और क्या है भारत की प्लेइंग इलेवन, हम बताएँगे विस्तार से, लेकिन चैनल पर जो नए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलें। कप्तान रोहित शर्मा अगर दूसरे वनडे मैच के लिए टीम में कोई बदलाव करना चाहते हैं तो ईशान किशन और सूर्य कुमार यादव को अपनी पारी का इंतजार करना पड़ सकता है। पहले वनडे मैच में भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए सात विकेट खोकर तीन सौ चौहत्तर रन बनाए थे। इसके जवाब में श्रीलंका ने लक्ष्य का पीछा करते हुए शानदार प्रदर्शन किया। शुरुआत खराब होने के बावजूद सलामी बल्लेबाज पाथुम निशंका ने श्रीलंका की पारी को संभाला और मैच में 80 गेंदों पर बहत्तर रनों की पारी खेली। उनके अलावा धनंजय डिसल्वा ने 40 गेंदों में सैंतालीस रन बनाए। हम आपको बता दें कि कप्तान दनुष शनका ने अट्ठासी गेंदों का सामना करते हुए 108 रनों की पारी खेली थी, फिर भी टीम को जीत नहीं दिला सके। इससे पहले भारतीय बल्लेबाजों ने कमाल की बल्लेबाजी की। ओपनर कप्तान रोहित शर्मा तिरासी रन और शुभमन गिल सत्तर रन की पारी खेली। भारत को एक मजबूत शुरुआत दी थी। बाद में तेज गेंदबाजों ने बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए भारत ने श्रीलंका को सड़सठ रनों से मात दी थी। अगर बात की जाए दूसरे वनडे मैच के लिए, भारत पुरानी प्लेइंग इलेवन के साथ उतर सकता। इसे देखते हुए सूर्यकुमार यादव और दोहरा शतक लगा चुके ईशान किशन अभी भी अपने पारी का इंतजार करना पड़ सकता है। इसके अलावा तेज गेंदबाज अर्शदीप सिंह और चाइनामैन कुलदीप यादव भी बेंच पर बैठे नजर आ सकते हैं। भारत की संभावित खिलाड़ियों में से रोहित शर्मा और शुभमन गिल ओपनर के तौर पर नजर आएँगे। विराट कोहली तीसरे नंबर पर आ सकते हैं। वहीं चौथे नंबर पर श्रेयस अय्यर, पांचवें नंबर पर के एल राहुल और छठे और सातवें नंबर पर हार्दिक पांड्या और अक्षर पटेल हो सकते हैं। गेंदबाजी मोर्चा संभालने वाले मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज और उमरान मलिक हो सकते हैं। उसके बाद ग्यारहवें खिलाड़ी के रूप में युजवेंद्र चहल शामिल है।